नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपने इस खास कार्यक्रम में शुब राशी में मैं हूँ आपके साथ आचारे दीपा शर्मा और आप देख रहे हैं जी उत्तर प्रदेश उत्रा खंड बात कर लेते हैं राशी फल की सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी वालों की मेश राशी वालों के लिए घर में सकारात्मक्ता महसूस हो गया आपको आज आपसे कोई कार्य की मदद की उमीद कर सकता है तो उसे निराशना करें लव लाइफ आज आपकी अच्छी रहेगी मेश राशी वालों के लिए मेडिटेशन से मान से तनाव दूर होगा परिवार में किसी का मूड खराब हो सकता है आप ठीक कर सकते हैं अगर हल निकालेंगे तो समझा है जरूर सो लज जाएंगी मेश राशी वालों के लिए आज गर्ट से मुक्ति मिल सकती है आज ओफिस में अपना टैलेंट दिखा सकते हैं पारिवारिक जिम्मेदारियां भी आज के दिन बढ़ सकती है गर्ट राशी वालों के लिए निवेश से पैसे का बड़ा लाब होगा थोड़क ध्यारे बना कर काम करेंगे तो दिन अच्छा होगा आज कोई सपना भी यानि पुराना देखा हुआ कोई डृम पूरा हो सकता है सिंगराशी वालों के लिए आज आपका लोन पास हो सकता है संतुलित आहार का सेवन करना आज आपके लिए बहुत ज़रूरी है दोस्तों के साथ बाहर जाना पड़ सकता है लेकिन खाने पर नियन देत रखेगा तुलाराशी वालों के लिए किसी मनपसंद स्कीम से आज निवेश कर सकते हैं आज आपका पैसा मिल जाएगा आपको वापिस घर में सुक शांती बनाए रखने का आज प्रयास कीजिएगा तुलाराशी वालों के लिए अपना काम दूसरों पर न छोड़े आज पैसों के लेन देन में थोड़ा साफधान होकर चले चात्र परती योगिताओं में आज बहतर परफॉर्मेंस दे पाएंगे मरश्चिक राशी वालों के लिए प्रॉपर्टी डीलरों को आज मुनाफ़ा हो सकता है जीवन साथी की सला लेकर आज काम करेंगे तो किसी काम में भी निराशा नहीं होगी बाहर जाने से आज के दिन बचेंगे तो अच्छा होगा मरश्चिक राशी वालों के लिए आर्थिक पक्स मजबूत होगा दोस्तों के साथ मुवी या घुमने फिरने देखने कहीं भी घुमने फिरने जा सकते हैं चात्रों को सफलता मिलने का आज योग बन रहा है मकराशी वालों के लिए ओफिस में ज़्यादा काम करना पड़ सकता है थोड़े ठक सकते हैं कोट का चहरी के मामले आज सुलज सकते हैं आपके साती साथ कारोबार में आज आपको बड़ा लाब हो सकता है गुम्राशी वालों के लिए अचानक धन लाब हो सकता है आज के दिन काम में सफलता भी आज आपको मिलेगी आज कोई गिफ्ट या उपहार या कोई तौफा भी मिल सकता है में राशी वालों के लिए डिप्रेशन और तनाव आज दूर होगा आफिस में आज किसी से प्यार हो सकता है या एट्रेक्शन हो सकता है थोड़ा सा संभल कर चलें घर में आज किसी पार्टी का आयोजन भी हो सकता है और ये था बारा राशियों का राशिफल और कल आपसे फिर मुलाकात करेंगे नए राशिफल के साथ तब तक के लिए खुश रहिए सुस्त रहिए जैमाता की